दोस्तों, आज की इस बीडियों में हम बात करने वाल हैं कि इंग्लीज हम भारतवासियों की एक बड़ी समयस्या होती है और विसेश कर वे भारतवासियों की जो इंग्लीज मिडियम में ना पढ़कर सरकारी स्कुल में अपना जीवन बिताए हैं उन्हें खास कर इंग्लीज से जूजना पड़ता है उनकी यह समयस्या होती है कि भाई हम सभी सब्जेक्ट में ठेक हैं लेकिन हमारे इंग्लीज पूरी एकदम डबा गोल है तो मेरे साथ भी कुछ कहानी है ऐसी भी आई ये जानते एक मेरी सोटा स्टोरी जब मैं टेंट में था ना तो पड़ने में बहुत तेज था सभी में मेरे 95, 97 करके मार्क्स आये लेकिन मेरे इंग्लीज का मार्क्स आया ना वो 46 है यानि 46 मार्क्स जिसके कारण मेरा अस्टेट टॉप होते होते में बच गया मुझे बहुत अपसोस हुआ फिर मैं टुवल्थ में गया टुवल्थ में भी मेरे सभी में 85, 87, 83 मार्क्स आये लेकिन मेरा इंग्लीज में मार्क्स आया 50, 50 मार्क्स और मैं फिर से अस्टेट टॉप होते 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 पीछे रह गया तो मुझे बहुत पच्चतावा होने लगा कि यार मेरी English की कारण मुझे State Top की जगा नहीं मिल पाई फिर मैं सोचू कि आगी मेरा क्या होगा अगर English न सुधार हूँ तो सरकारी स्कूल का बच्च जिस तरह सभी का डबा गोल होता है उसी तरह मेरा भी डबा गोल था तो आए जानते हैं कि English को हम कैसे सुधार हैं देखिए English को सुधारने के लिए सबसे मैं कुछ टिप्स बताता हूँ आपको Life में भी काम आएगा, Competition exam में भी काम आएगा और आपके Subjective exam में भी काम आएगा तो पहला चीज, पहली चीज हमें बचपन से English नहीं पढ़ा जाता है, Master की ही दोस होती है, ठीक न, और अश्ट्रेंट की तो कम ही दोस होती है, लेकिन Master की ज़्यादा तरह दोस होती है क्यों सरकारी स्कूल में पढ़ा ही नहीं होता है, और सरकारी स्कूल की यह हम मुईक सम में सिया क्या है, इसका समाधान क्या है, पहली चीज आपको एक चीज करना है, कि अपने मन से English का भहे निकाल दीजिए, English 26 लेटर का वाइट है, ठीक न, जबकि हमारे हिंदी कितने 36 और 4 समझुकताशर होते हैं, ठीक न, तो उससे कितनी जाते हैं, तब जब हम हिंदी को ए दूसरा, English एक language है, ठीक न, इसलिए इसे आप सीख सकते हैं, और दूसरे देशों में जाकर के अच्छा खाजा पैसा भी कमा सकते हैं, जो रत पढ़ने पर, देखिए, अब सुधारने की बात करें, तो सबसे पहले सुधारना क्या होगा, कि वहीं से सुरू करना होगा, जह से हमने खोया था, यानि कि आपको क्लास 1 का बुक लेना है, इंगलिस का, ठीक न, सरकारी स्कूल के ही, और 1-5 का पहले क्लास, इंगलिस का बुक पढ़िए, और लिखिए, पुरह मैं यकीन के साथ बोल रहा हूं, जी न, मैं नहीं किया है, तब जाके आपको बता रहा हूं ठीक, पहले मैंने सुधार किया है, फिर आपके साथ बोल रहा हूं, 1 से लेकर 5 कलास तक के इंगलिस का बुक लीजिए, उसको study केजिए अच्छा से, फिर आप देखेंगे कि मैरे इंगलिस काफी improvement हो चुकी है, 15 से एक मैने के अंदर आपके इंगलिस improvement हो जाएगे, ठीक, दूसरी चीज़ क्या करना है, आपको every day 5 word लिखने है, ज्यादा नहीं, 10, 15 नहीं लिखने हैं केवल 5 और उसे याद भी करना है, और सपता के परतेक दिन, संडे में आपको revision भी करना है, ठीक, और एक चीज़, जितना भी आप इंगलिस जानते हैं उसका उपियोग किजिए जिसे घर में जानते हैं कि आप water बोलते हैं पानी को, तो बोलीगा कि one glass water देना, ठीक ना, अपना भाहन कुछ आए, अपना भाई कुछ आए, दोस्तों के साथ, जब भी, जितना भी इंगलिस जानते हैं उसका परियोग किजिए, क्योंकि जिसका परियोग आप नहीं करते ह जिसे ना, उसे हमारा दिमाग बूलने लगता है, ठीक ना, तो अपने माइंड में जितने भी चीजी इंगलिस की हैं, सारे बोलने की कोशिस कीजिए, और और एक चीज, इंगलिस अगर आप नहीं जानते हैं, नहीं सीख पाई फिर भी, तो कोई टेंसर नहीं, आज कल कितन हो जाएगी, तो मैं बता दूँ, आप इंगलिस पेपर पढ़ने तभी सकेंगे, जब आप इंगलिस जानेंगे, इसलिए न्यूज पेपर के पल्ले मत पढ़िए, ठीक, यह सब काम कीजिए, बस छोटी-छोटी बाते हैं, छोटी-छोटी बाते से ही आदमी महान बनता है, वीडियो पसंद आए तो सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा, धन्यवाद.